सवाल नंबर एक, हदीस के मुताबिक किस तरह सोने से इंसान बीमार होता है? आपके ऑप्शन हैं ए जल्दी सोने से, बी पेट के बल सोने से, सी दाएं करवट सोने से, डी बाएं करवट सोने से। सही जवाब है बी पेट के बल सोने से। सवाल नंबर दो, शैतान कौन सा अमल करने वाली औरत का भाई बन जाता है? आपके ऑप्शन हैं ए कंजूस औरत, बी बेनमाजी औरत, सी झूठी औरत, डी फिजूल खर्च करने वाली। सही जवाब है डी फिजूल खर्च करने वाली। सवाल नंबर तीन, कब्र में मुनकर नकीर कितने सवाल करेंगे? आपके ऑप्शन हैं ए दो सवाल, बी तीन सवाल, सी पांच सवाल, डी सात सवाल। सही जवाब है बी तीन सवाल। सवाल नंबर चार, जन्नत के दारोगा का क्या नाम है? आपके ऑप्शन हैं A Ismail, B Zakir, C Rizwan, D Yaqub. सही जवाब है सी रिजवान। सवाल नंबर पाँच, namaz में छींक आने से क्या होता है? आपके ऑप्शन हैं ए namaz मकरूह हो जाएगा, बी namaz टूट जाएगी, सी namaz कबूल होने की निशानी, डी नेक होने की निशानी। सही जवाब है namaz में छींक आने पर उस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह ना कहे, सलाम फेरने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहे, और अगर भूल कर namaz की हालत में ही अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया तो कोई हर्ज नहीं, namaz हो जाएगी। इस इस्लामी जानकारी वाली वीडियो को शेयर ज़रूर करें। इसी तरह की दीनी मालूमात हासिल करते रहने के लिए Akhtar Islamic education channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।